हनुमानगर कलेक्टर दोगपतियों से कर रहे थे सीदी वाचित और कलेक्टर ने कहा आठ से ग्यारा बजे के बीच में बुद्वू कहां से आती है तो सबी उद्मी जो दोगपति थे उन्होंने चुपी साध ली दरसल हनुमानगर जंक्शन के सबी लोग परदूशन से जूज रहे हैं काफी मसला पराना है काफी सालों से यही समस्या चली आ रही है कैमिकल जुक पानी गंदा पानी जो देवोगपतियों के दवारा सीदा नालियों के अंदर छोड़ा जाता है और एक राजस्तान गिलू नाम से एक फैक्टरी यहां हनुमानगर नई कुण जाएंगदर लगी हुई है सबसे ज़्यादा बुदवू उसी कियाती है क्योंकि जब हड़ियों के परयों को वां किया जाता है काम और उससे कुछ गिलू निकालने का काम किया जाता है उसके वाद फिर हन्मानगर जंक्शन के चारों तरफ बुद्वू का आलम रहता है हाला कि S.T.P. बताय जा रहा है उसके द्वार लगाया गया लेकिन जो समचित रूप से बुद्वू बाहर नहीं जाने चाहिए वह अभी भी बंद नहीं होती है कलेक्टर ने यही तो पूछा था कि 8 से 11 बजे के बीच में शाम को बुद्वू कहां से आती है उसका कारण यही है कि जब राजस्पार गलू फैक्टरी चलती है उसका जो बादू परदूशन है वैल दूर दूर तक फैलता है और कलेक्टर की कोठी तक भी बुद्वू पहुंचती है इसलिए तो कलेक्टर ने दूर पतियों से पूछा था बुद्वू आने का दूसरा कारण है जो जगा जगा पर गंदा पानी केमिकल जुक्त पानी खड़ा है चाहे हम नगर परशिद के पानी की बात कर लें चाहे हम अद्योग पतियों की फैक्टरियों के दूरा जो परदूशित पानी शोड़ा जा रहा है उसकी बुद्वू भी चारों तरफ फैलने का काम प्रती दिन कर रही है लोगों के सवस्त पर बपरी तसर पड़ रहा है अद्योग पति अपना रोना रो रहे हैं कि डंपिंग जाड़ नहीं है नालियों की सफाई नहीं है हालंकि ये काम होना चाहिए और जो पेड़ पतों की बात की जा रही है बताया जहीं जा रहा है कि रिको के दोरा पिछले साल टेंडर भी किया गया आठ लाग के लगवक टेंडर किया गया लेकिन आठ लाग के पौदे कहां गए जह सवाल वहीं कह वहीं खड़ा है द्योगपतियों के दोरा भी पुछा गया और मीडिया के दोबारा भी बार बार रिकों से पुछा जा रहा है कि पोदे कहां गए पेड कहां गए जा फिर आठ लाग कागजों में पोदे लग गए तुमाम ऐसे सवाल है जो कलेक्टर को जांच करने के बाद खोल ले चाहिए और कलेक्टर को यह भी जानना चाहिए कि फ फैक्टरियूं वाड़े जो बात रोणार हो रहे हैं उनकी बात कितनी सही है और जो लोग तरस रहे हैं लोगों के अंदर एक जग्यासा है कि कलेक्टर ने मीटिक लेकर उसके बाद क्या कारवाई करेंगे यह भी लोग देखने चाहते हैं कि कलेक्टर के दवारा आखिरका जो प्रदूशन जो सुवाय उन्हें ने कहा कि मेरी कोटी तक आठ से ग्यारावे तक बुद्वू कहुंचती है क्या वे इस बुद्वू को बंद करेंगे बंद करवाने का प्रयास करेंगे और आगे उनकी क्या रांडिती रहेगी यह तो तमाम बते देखने वाली हैं इनके साथ में रिको, डियाइसी, नगर परिशद और पॉलिशन उदा के अधिकारे के साथ एक बैठक की इसमें जिले में जो इंडिस्ट्री इस्टाब्लिश्मेंट है उनको क्या चैलेंजेज फेस हो रहे हैं क्या इस्यूज आ रहे हैं और जिले में जशा भी राइजिं इसमें कई सारे M.O.E. गुए हैं और इन M.O.E. को हम लोग धरातल पर उताने के लिए लगा था परियास रखें ऐसे में जिले में इंडिस्ट्री का पॉजिटिव आतावान कैसे बने इन सुजाओं को लेकर चैप्चा तीजी और शभी उद्नियाने अपने अच्छे परियास रहेगा इन सबके साथ लगातार संवाद करते हुए जिले में अद्यबी विकास का एक सकारते हुए यह सारे विंदू वहाँ पर चर्चा हुएगे जिमन OTP लगा रखा है कौनशा फंक्स्नल है कौनशा फंक्स्नल नहीं है इसमें हमारी टीम वर्क करेगी जहां नौन फंक्स्नल है उनको परियास रहेगा दोनों ही तरह कि मानिवन पर किसी तरह का नेगेटिव इंपेक्ट नहीं आए इसको लिए और इंडिस्ट्रियल एंवार्मेंट बैटर बने इन दोनों बिंदों के बीच बैलाइंस रखाए तो यह अभी ब्रीफ किया गया परियास करें हैं जल्दी इसमें बजट एलोकेट होकर किशनी किसी आजेंसिस इसको पूराइगा कलेक्टर ने मीडिया के सामने जही का है कि उद्मियों से बाचित की गई है वहीं दूसरी और बर्बन किया गया है मौका देखा गया है और एक अधिकारियों की टीम बनाकर सबी इंडिस्ट्रिज एरिये को चेक करवाए जाएगा जो बाते सामने आई हैं पर दूशन को ल कलेक्टरी वाला निमो की अवेलना कर रहा है उसके बुर्द कारवाई भी अमल में लाई जाएगी अब देखना यही है कि सालों से यह समस्या बनी हुई है कलेक्टर आते हैं और बदल जाते हैं नियम कानुन काईदे की बाते तो करते हैं लेकिन अधिकारियों के सतर से जो कलेक्टर के अधेश होते हैं उसकी पालना वैश सही तरीके से होती नहीं है इसलिए समस्या जा लगातार लंबे समय से चल रही है दूर नहीं हो रही है अब देखते हैं कलेक्टर के दोरा कहा तो गया है लेकिन आगे देखने वाली बाते हैं कि कलेक्टर के कहे के अनुसार और अधिकारियों की जो टीम बनाई जाएगी वे क्या जांच करेगी क्या रपोर्ट बनाएगी तमाम बातें ऐसी देखने वाली हैं लेकिन लोगों का दर्द यहीं शलकता है कि आखिरकार अधिकारियों के दोबारा सुवाइम देखने के बाद सुवाइम की खोटियों तक बुदू पहुंचने के बाद भी उस पर पक्का अलाज क्यों नहीं हो रहा है एतमाम ऐसी बातें जहन के अंदर लोगों के अंदर उठ रही हैं देखते हैं आगे क्या होता है कलम नूज के लिए गुर्देव सिंग सैनी की रिपोर्ट